अब डाउटनट ऐप पे मिलेगा आपको क्लास सिक्स से आईआईटी जेई तक के मैथ के साथ साथ एलेवेंथ एवं ट्वेल्थ के फिजिक्स एवं केमिस्ट्री के सभी सवाल का जवाब। बस डाउटनट ऐप से क्वेश्चन की फोटो खींचे और तुरंत पाए वीडियो सॉल्यूशन। तो आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों यहाँ आप कठिन से कठिन क्वेश्चन का सॉल्यूशन।
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल LGR Study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के बेहतर तैयारी के लिए मैथ के भी, vvi objective question का चैप्टर वाइज तैयारी करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आज इस वीडियो सीरीज के ग्यारह नंबर वीडियो है। इस सीरीज का दोस्तों दस वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। अगर अभी तक आप उस सभी दस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर देख सकते हैं, जिसका लिंक दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे दिए हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि आज आपका तीसरा चैप्टर का दोस्तों लास्ट क्लास होगा। अगले क्लास में दोस्तों हम लोग आपका चौथा चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चालीस क्वेश्चन ऑलरेडी देख चुके हैं, तो आज हमारा जो है इकतालीस नंबर क्वेश्चन से स्टार्टिंग होगा। आज दोस्तों ये इकतालीस नंबर क्वेश्चन पूछ रही है कि यदि समीकरण निकाय A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो और A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो का कोई हल नहीं हो तो, अगर कोई हल नहीं होगा तो कैसा स्थिति उत्पन्न होगा ये आपको बताना है। तो इकतालीस का जो दोस्तों आपका बी ऑप्शन है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू तो होगा, लेकिन बी वन बट्टा बी टू सी वन बट्टा सी टू के बराबर नहीं होगा। ये आपको दोस्तों याद रखना है। ये बेसिक बेसिक कंसेप्ट हैं जो आपको मेरे द्वारा पढ़ाया भी गया है। अब यहाँ पर आपका जो बयालीस नंबर क्वेश्चन है पूछ रहे कि युग्म समीकरण आपको दे दिया गया है जो जनरल फॉर्म में के अनगिनत हल होंगे यदि इसका अनगिनत हल कब होगा। तो दोस्तों आपको पिछले के क्लास में भी हम बताए थे कि इसका अनगिनत हल किस स्थिति में होता है। किसी भी दो रैखिक समीकरण युग्मों का जो है अनगिनत हल कब होता है, यानी कि अनंत हल कब होता है, पीछे के वीडियो में हम आपको बताए थे। अगर आप लोग देखे होंगे ध्यान से तो आपको आंसर पता होगा। तो इस वीडियो का दोस्तों कमेंट आप लोग जो है इस वीडियो का आंसर आप लोग कमेंट के माध्यम से हमें क्या करेंगे देंगे। हम देखना चाहते हैं कितने आप लोग ध्यान से वीडियो देखते हैं। तो उसका आंसर दोस्तों जो बयालीस नंबर क्वेश्चन है उसका ए होगा कि बी होगा कि आप जो है सी आप लोग जो है कमेंट के माध्यम से बताएंगे बयालीस का आंसर। इसके बाद हम देखते हैं आपका तैंतालीस नंबर क्वेश्चन। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि दो रैखिक समीकरणों के आलेख समांतर रेखाएं हैं, तब रैखिक समीकरण युग्म का, अगर आपको बोला गया कि दो रैखिक समीकरणों के आलेख जो है मतलब ग्राफ जो है वो समांतर रेखाएं हैं। समांतर रेखा का मतलब होता है एक ग्राफ ऐसा है और दूसरा इसके समांतर में है, समांतर रेखाएं हैं, तब रैखिक समीकरण युग्म का कोई हल नहीं होगा, या एक हल होगा, या दो हल हैं, या फिर अनगिनत हल हैं। ये क्या है सो आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, क्योंकि इस स्थिति में कोई हल नहीं होता है।
इसके बाद आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि मेरे द्वारा जो है आपको मैट्रिक बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए यहाँ पर मैथ का क्रैश कोर्स स्टार्ट कर दिया गया है। तो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर देख सकते हैं, जहाँ पर दोस्तों एक क्लास हो भी चुका है, बेहद ही महत्वपूर्ण है, जिसका दोस्तों आपको हम क्लास बाय क्लास PDF भी प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि आपको बेहद ही मदद करेगा। तो आप लोग नहीं जुड़े हैं क्रैश कोर्स से तो आप लोग जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पर उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग क्रैश कोर्स भी देख सकते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं आपका क्वेश्चन नंबर चवालीस को, यदि A one B one not equal to A two B two तब समीकरण निकाय इतना का है ना, इतना का जो आपको जो बता दें दो दो समीकरण दिया गया, इस दोनों का क्या होगा, अद्वितीय है या कोई हल नहीं है या अनगिनत हल है या सभी उत्तर सही है, ये आपको दोस्तों बताना है। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर जो है चौवालीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, यानी कि अद्वितीय मतलब केवल एक हल, अद्वितीय मतलब केवल एक हल। अब ये कंडीशन क्या है वो आपको हम बताते हैं क्या है। आप सभी जानते हैं कि केवल एक हल यानी कि अद्वितीय के लिए जो कंडीशन है वो कंडीशन होता है ए वन बट्टा A two not equal to B one बट्टा B two, not equal to B one बट्टा बी टू का कंडीशन होता है। और यहाँ पर लिख के रखा है ए वन बी वन जो है वो ए टू बी टू के बराबर नहीं है। <clears throat> मतलब यहाँ पर कहने का मतलब देखो, बट्टा का जो रूप होता है वो ऊपर वाला ऊपर वाले के बराबर नहीं होगा और नीचे वाला नीचे वाला के बराबर नहीं होगा, वही चीज़ यहाँ पर आपको दिखाया गया है। तो यहाँ पर जो ये ऑप्शन है बिल्कुल ही सही होगा अद्वितीय। अगर ऐसा स्थिति होगा, ऐसा स्थिति बनेगा तो अद्वितीय हल होगा, आप समझ सकते हैं। इसके बाद आपका जो 45 नंबर क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं। 45 नंबर क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछ रही है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि x प्लस दो वाई बराबर पाँच एक समीकरण है, अगर x बराबर एक है तो y का मान होगा, तो y का मान क्या होगा सिंपली आपको बताना है। X के जगह पर आपको एक रखना है, तो ये मान लीजिए x नहीं था अब वो हो गया एक, तो एक इधर से जाएगा तो माइनस एक उधर जाएगा दोस्तों प्लस एक हो जाएगा, तो दो वाई बराबर हो जाएगा। देखिए प्लस वन था x का वैल्यू, तो इधर जाएगा तो पाँच माइनस वन हो जाएगा, तो दो वाई बराबर दोस्तों आपको मिला चार, तो दो दूना चार, तो y का वैल्यू कितना होगा दोस्तों दो हो जाएगा। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। इसके बाद चलिए देखते हैं आपका छियालीस नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन पूछ रहे कि समीकरण का प्रत्येक हल, समीकरण का प्रत्येक हल उसको है ना निरूपित करने वाली रेखा पर स्थित, जो स्थित होती हैं वो एक बिंदु होती हैं या दो बिंदु होती हैं या तीन बिंदु होती हैं, ये ये आपको क्या करना है बताना है। तो छियालीस का यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही है क्योंकि एक बिंदु होती है। जो हल होता है वो दोस्तों एक बिंदु से ही प्राप्त होता है। जैसे यहाँ पे कट किए तो यहाँ पर एक बिंदु से हल प्राप्त होगा। इसके बाद आपका दोस्तों सैंतालीस नंबर क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि दो चर वाले रैखिक समीकरण का आलेख होगा। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण का आलेख कैसा होगा, आपको बता दें कि उसका एक सरल रेखा होता है। क्या होता है दोस्तों, सरल रेखा होता है और आ, इस सरल रेखा होता है। और अगर दोस्तों द्विघात समीकरण का पूछा जाए तो आपको उत्तर देना है परवलयाकार। क्या देना है दोस्तों, परवलयाकार। परवलयाकार कैसा होता है, या तो इस टाइप से होगा ऊपर से, या नहीं तो ऊपर से नीचे की तरफ होगा, ये परवलयाकार होता है। ठीक है, दो चर वाले रैखिक समीकरण का। इसके बाद देख लेते हैं अड़तालीस नंबर जो आपका क्वेश्चन है, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि के के किस मान के लिए रैखिक समीकरण युग्म इतना इतना का एकमात्र हल क्या होगा, एक्स का मान वाई होगा एक होगा और वाई का मान माइनस एक है। तो आपको के का मान सिंपली निकाल के यहाँ पर देना है। तो आपको बता दें कि इस समीकरण में तो के नहीं है, दो समीकरण दिया गया है, पहला समीकरण में के नहीं है, लेकिन दूसरा समीकरण दो के एक्स प्लस <coughs> सात वाई बराबर आपका माइनस पाँच बराबर जीरो है, तो इसमें के का मान है। तो आपको कुछ नहीं करना है, एक्स का मान और वाई का मान इस समीकरण में जैसे ही आप दोस्तों रखेंगे तो आपको आसानी से के का मान मिल जाएगा। अभी देख रख के हम देख भी लेते हैं। चलिए, दो के है और एक्स है, तो एक्स का मान एक, तो एक्स एक से दो के गुना करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, दो के होगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्लस सात वाई है, लेकिन वाई का वैल्यू यहाँ पे माइनस वन है, तो माइनस वन से सात को गुना करेंगे तो माइनस सात होगा, और यहाँ पर माइनस पाँच है तो माइनस पाँच को बराबर के उस साइड भेजेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, प्लस पाँच हो जाएगा। और इस तरह से फिर अगर दो के बराबर अगर देखा जाए तो पाँच और माइनस सात उस साइड जाएगा तो दोस्तों प्लस सात हो जाएगा। और इस तरह से आप देख सकते हैं कि दो के बराबर, दो के बराबर क्या होगा, सात पाँच बारह हो जाएगा, बारह हो जाएगा तो क्या होगा, दो छक्के बारह, इसका मतलब के का मान छः हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, के का जो वैल्यू आया वो क्या आया, छः आया, तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, के बराबर छः। इसके बाद देख लेते हैं आपका जो उनचास नंबर क्वेश्चन है उसको। उनचास नंबर क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछ रहे हैं कि निम्न में से कौन एक्स माइनस दो वाई बराबर जीरो तथा तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस का हल है, इसका हल आपको बताना है। तो दोस्तों आपको बता दें कि हल आपको अनेकों विधि से हम सॉल्व करके बता चुके हैं, और आप किसी भी विधि से अगर दोस्तों आप इसका हल निकालेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो ए आएगा, यानी कि एक्स बराबर दो और वाई बराबर कितना आएगा दोस्तों, एक आएगा। इसका क्या आएगा दोस्तों, हल आएगा। यहाँ पर आपको हम प्रूफ करके भी दिखा देते हैं कि अगर आप ऐसा करेंगे तो कैसे होगा। यहाँ पर एक्स का वैल्यू आप क्या डालिएगा दोस्तों, दो, और वाई का वैल्यू क्या डालिएगा, आप वाई का वैल्यू डालेंगे एक, तो दो ये होगा प्लस दो और ये होगा माइनस दो, तो प्लस दो माइनस दो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और दाहिने साइड में भी आप देख रहे हैं कि क्या है, जीरो है। तो इस तरह से आप प्रूफ भी कर सकते हैं कि ये आपका क्या है दोस्तों, हल है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर अभी तक आप लोग हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए हैं तो दोस्तों आपको बता दें अभी ही डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि मैट्रिक बोर्ड परीक्षा की बेहतर तैयारी के लिए उस एप्लीकेशन पर आपको ऑल सब्जेक्ट का जितना भी मटेरियल है दोस्तों सभी उपलब्ध है। Model paper, subjective question, objective question, crash course का नोट भी वहाँ पर ही मिलेगा, क्विक रिवीजन नोट्स भी मिलेगा। बिहार बोर्ड के द्वारा जारी किया गया Model Paper भी दोस्तों आपको वहाँ पर मिल जाएगा केवल और केवल पाँच एम बी में, क्योंकि उस ऐप का साइज़ दोस्तों बिल्कुल ही पाँच एम बी है। तो आप लोग नहीं डाउनलोड किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा कैसे, जैसे इस वीडियो के नाम पर टाइटल जो होगा दोस्तों, इस वीडियो के टाइटल पे क्लिक कीजिएगा तो नीचे लिंक खुल जाएगा आपको, तो उस लिंक से कर सकते हैं, या नहीं तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, प्ले स्टोर पर दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, प्ले स्टोर पर अगर आप सर्च करेंगे LGR Study, क्या सर्च करेंगे दोस्तों, L G R study, S T U D Y, L G R study search करेंगे तो भी आपको जो है मेरा एप्लीकेशन सबसे टॉप में ही दिख जाएगा। तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो नहीं किए हैं तो जल्दी कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको सारा मटेरियल मिल जाएगा। और जो लोग डाउनलोड कर चुके हैं उनको दोस्तों बता दें कि उस ऐप को बार-बार अपडेट करते रहिएगा, क्योंकि इससे आपको क्या होगा, नया-नया चीज़ें वहाँ पर मिलती रहेंगी। चलिए आज का जो है लास्ट पचास नंबर क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन बेहद ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे हम आपका जो है क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहे हैं कि यदि दो के माइनस है ना, दो के और कॉमा माइनस वन कॉमा के समीकरण इतना का हल हो तो के का मान होगा। तो के का मान आपको बताना है कि के का मान क्या होगा। तो पचास का जो दोस्तों यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, यानी कि के का मान कितना होगा दोस्तों, दो होगा। के का मान कितना होगा, दो आपका जो है निकल के आएगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि दोस्तों आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।